Hello everyone, welcome to yummy recipes kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी कोरमे की रेसिपी। आज हम बनाएंगे बीफ का कोरमा, जो कि बनाने में बहुत आसान और खाने में बेहद लजीज होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये कोरमे की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। कोरमा बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर Bade ka gosht. तो ये एक किलो gosht है। gosht को हमने तीन से चार बार बहुत अच्छी तरह से धोकर क्लीन कर लेना है और इसे धोकर एक स्ट्रेनर में रखिएगा ताकि इसमें जितना भी पानी हो तो वो निकल जाए। अब इस कोरमे को बनाने के लिए हम लेंगे एक हांडी और इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम ऑयल डाला है क्योंकि कोरमे में जो है ऑयल ज़्यादा डाला जाता है। ऑयल को हम पहले अच्छा तेज़ गर्म कर लेंगे हाई फ्लेम पर और जब ऑयल अच्छा गर्म हो जाएगा तो फ्लेम को जो है लो कर देंगे और इसमें 250 ग्राम प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हम इस तरह से बारीक बारीक स्लाइसेस में कट करके डालेंगे और मीडियम टू हॉट ऑयल में हम प्याज को फ्राई करेंगे। इससे ये होता है कि मीडियम टू हॉट ऑयल में जब हम प्याज को फ्राई करते हैं तो प्याज हमारी एकदम क्रिस्पी फ्राई होती है और प्याज का कलर भी डार्क नहीं होता है, प्याज जलती भी नहीं है, एकदम गोल्डन सी फ्राई होती है। अब प्याज यहाँ पर फ्राई हो चुकी है। तो ये देखिए, प्याज जब इस तरह से लाइट गोल्डन कलर में आ जाए तो प्याज को जो है ऑयल से निकाल लीजिएगा। प्याज को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और निकाल कर इसे रखेंगे हम ठंडा होने के लिए फ्रिज में, क्योंकि जब हम प्याज को फ्रिज में रखते हैं तो ये क्रिस्पी रहती है। अब इसी ऑयल में हम ऐड करेंगे ये gosht और अब हमने फ्लेम को जो है हाई कर देना है और हाई फ्लेम पर हम gosht को चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे। इस तरह से भूनने से gosht की जो स्मेल होती है तो वो ख़त्म हो जाती है। अब देखिए, हमने gosht को जो है यहाँ पर पाँच मिनट तक भून लिया है। gosht अच्छे से भुन गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और साथ ही इसमें ऐड करेंगे दही। तो यहाँ पर दही जो है 250 ग्राम डालना है। दही को डालने से पहले अच्छी तरह से फेंट ज़रूर लीजिएगा, उसके बाद ही इसमें ऐड कीजिएगा। दही डालने के बाद अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो एक टीस्पून शाही ज़ीरा, सात से आठ हरी इलायची, दो तेज पत्ते और आठ से दस लौंग ऐड कर देंगे। और अब इसी के साथ हमने इसमें ऐड करने हैं पाउडर मसाले। तो पाउडर मसालों में मैंने लिया है दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून पीली मिर्च, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, टू टीस्पून इसमें डालेंगे नमक। इन मसालों को भी इसी के साथ ऐड कर देंगे और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। नमक और मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा।
इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब gosht को गलाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी। क्योंकि हमने इसमें दही डाला है और दही से काफ़ी सारा पानी रिलीज़ होता है तो पानी ज़्यादा नहीं डालना, सिर्फ एक गिलास ही डालेंगे। और इसे कवर करके पहले हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे और फ्लेम को लो करके फिर इसे 30 से 40 मिनट तक हम पकाएंगे। तो इतनी देर में हम इसके लिए एक स्पेशल कोरमा मसाला बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए एक बड़ी इलायची के दाने निकाल लिए हैं, छः हरी इलायची, आधा जायफल, एक जावित्री का फूल और दो दालचीनी के टुकड़े लिए हैं। अब इन मसालों को हम एक मिक्सर जार में डालेंगे और इन्हें पीस लेंगे। तो इनका हमने बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा सा ही पीसना है। ये देखिए इस तरह से। तो अब ये हमारा एक स्पेशल कोरमा मसाला बनकर तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसे साइड पर रखेंगे और अब फिर से वही मिक्सर जार लेंगे और इसमें ऐड करेंगे ये प्याज जो कि हमने फ्राई करके रखी थी। अब ये ठंडी हो चुकी है तो इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें एक टेबल स्पून नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट ऐड करेंगे। आठ से दस ऐड करेंगे काजू। काजू को पाँच से दस मिनट के लिए गर्म पानी में सोक करके रखा था ताकि ये इजीली ग्राइंड हो जाए। आधा कप इसमें पानी ऐड करेंगे और इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए इसका इस तरह का पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। अब जब ये पेस्ट बनकर तैयार हो गया है तो अब हम gosht को चेक कर लेंगे। Gosht हमारा जो है 80% तक कुक हो चुका है। बाकी का जब हम इसमें प्याज और काजू का पेस्ट डालकर भूनेंगे तो ये तब कुक हो जाएगा। अभी gosht में जो है थोड़ा पानी जो है वो बाकी है, तो इसी टाइम पर हमने इसमें ये प्याज, नारियल और काजू का पेस्ट ऐड कर देना है। जार में थोड़ा पानी डालेंगे और ये पानी भी इसी में ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद जो है हम इसे आठ से दस मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनेंगे और इसे बीच-बीच में जो है हम चलाते भी रहेंगे क्योंकि हमने इसमें काजू का पेस्ट डाला है और काजू का पेस्ट जो है वो बहुत जल्दी नीचे तले में जाकर लग जाता है, तो इसे लगातार जो है चलाते भी रहिएगा। इस मसाले की भुनाई जितनी अच्छी तरह से होगी उतना ही अच्छा जो है हमारा कोरमा बनकर तैयार होता है। जितना अच्छा मसाला भुनता है उतना ही टेस्टी कोरमा बनता है। देखिए यहाँ पर हमने मसाले को जो है आठ से दस मिनट तक भून लिया है। आप देख सकते हैं मसाला कितनी अच्छी तरह से भुन गया है, बिल्कुल दानेदार हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे, हमने जो स्पेशल कोरमा मसाला बनाकर तैयार करा था वो इसमें ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अब हम जो है गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ढककर हम दम के लिए जो है दस से पंद्रह मिनट तक रखेंगे। आठ से दस मिनट तक कोरमे को दम में रखने के बाद अब हम इसे सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना लाजवाब टेस्टी हमारा कोरमा बनकर तैयार हुआ है। मसाला देखें इसका कितना दानेदार है। तो बहुत ही आसानी के साथ बहुत ही टेस्टी ये कोरमा बनकर तैयार होता है। तो आप इस कोरमे की रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।